Hello my dear students, welcome back. तो आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लोग इस वीडियो से स्टार्ट करने जा रहे हैं Wren And Martin के बुक टू, जिसमें हम कॉम्पोजिशन वाले पार्ट में पढ़ेंगे। तो इसमें देखो हमें पढ़ना क्या है। वैसे आप लोगों का बहुत रिक्वेस्ट था, बहुत डिमांड था कि सर प्लीज़ आप जिस तरह से Wren And Martin के बुक से आपने बुक वन को कंप्लीट किया, आप बुक टू को भी कंप्लीट कीजिए। बहुत ही इंतजार है इस वीडियो का। तो बिल्कुल इस वीडियो से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और बुक टू में देखो क्या ना, बुक टू जो है कॉम्पोजिशन से रिलेटेड है, जिसके अंदर अलग-अलग पार्ट है। तो हम लोग पार्ट वन स्टार्ट करेंगे और पार्ट वन में देखो हम लोग क्या पढ़ेंगे। पार्ट वन में पढ़ेंगे Analysis, TRANSFORMATION AND SYNTHESIS। तो ये सब चीजें होती क्या है मैं आपको बताऊंगा। जितने भी चीजें इसमें हैं, जितने भी टर्म्स है, सब कुछ मैं क्लियर करूंगा और बताऊंगा कि ये बुक वन जो, बुक टू जो है ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों आपको बुक टू, जिस तरह से बुक वन को आपने कंप्लीट किया, बुक टू को भी आपको कंप्लीट करना क्यों इंपॉर्टेंट है, ये सभी चीज मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। तो बेसिकली बुक टू में हम लोग जो पढ़ेंगे इसमें हम लोग sentence का ANALYSIS करना सीखेंगे, sentence का विश्लेषण करेंगे। एक तरह से कहा जाए तो sentence के एलिमेंट्स क्या-क्या होते हैं, एक तरह से हम लोग sentence का पोस्टमार्टम करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि जब आप, अ, पढ़ना स्टार्ट किए थे, जब आप, अ, मतलब जब आप क्लास वन में थे, टू में थे, थ्री में थे, जब आप जूनियर क्लासेस में थे, तो आपके टेक्स्ट बुक में या आपके जो भी स्टोरी बुक्स थे या लिटरेचर के बुक थे, उसमें जो sentences होते हैं बहुत छोटे-छोटे sentences होते हैं, बहुत छोटे-छोटे sentences, sentences होते हैं। और छोटे-छोटे sentences बोलना भी, अ, एक तरह से कह सकते हैं कि, अ, आसान होता है और समझना भी आसान होता है। समझना ज़्यादा आसान होता है, बोलना तो छोटे-छोटे sentences बोलने में थोड़ा सा होता है क्या कि बार-बार हमें पॉज लेना पड़ता है। ठीक है, हमें अगर एक बात कहनी हो ना और छोटे-छोटे, अ, sentences में कहनी हो तो बार-बार हमें पॉज लेने पड़ते हैं। ठीक है, लेकिन समझ में बहुत आसानी से आ जाता है। और जब हम बड़े sentences बोलते हैं तो हमारी फ्लुएंसी बहुत अच्छी रहती है, हम एक फ्लो में एक बात को कह देते हैं, हमें बार-बार पॉज नहीं लेना पड़ता है, लेकिन समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो यही मैं आपको बताऊंगा। अक्सर आपने देखा होगा छोटे sentences आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाते हैं, लेकिन sentences जब लॉन्गर होते हैं, लॉन्गर sentences आपको इतने आसानी से समझ में नहीं आते हैं। तो लॉन्गर sentences को समझना कैसा है, कै-, कैसे हम समझ सकते हैं? आपने देखा होगा कि जब भी आप, अ, हायर क्लासेस के जब आप बुक्स पढ़ते हैं, जब आप हायर क्लासेस में गए तो आपके बुक से दो चीज, दो, अ, दो चेंजेस आपने नोटिस किया होगा। आप अपने बुक में, अपने जो भी आपका टेक्स्ट बुक था, जो भी आपके स्टोरीज बुक्स थे, लिटरेचर के बुक्स थे, आपने देखा होगा कि उसमें दो चेंजेस हुए हैं। पहला चेंज तो ये होता है कि हमारे बुक से पिक्चर्स गायब होने लगते हैं। हम जब बचपन में पढ़ना स्टार्ट किए थे तो क्या था कि उसमें पिक्चर्स ज़्यादा थे और वर्ड्स कम थे, टेक्स्ट कम थे। लेकिन जैसे जैसे हमारी क्लासेस बढ़ती गई, हुआ क्या वहाँ पर पिक्चर्स उसमें से डिसअपियर हो गया और उसमें वर्ड्स ज़्यादा आ गए। और दूसरी चेंज जो हमने नोटिस किया कि जूनियर क्लासेस में sentences बहुत छोटे-छोटे होते थे, लेकिन जैसे जैसे हम सीनियर क्लासेस में आते गए, अब बुक्स में sentences बहुत लॉन्गर हो गए, बड़े sentences हो गए और फिर समझना हमारे लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो गया। वहीं देखा जाए तो जितने भी राइटर्स हैं, राइटर्स जब लिखते हैं, किसी बात को लिखते हैं, कोई स्टोरीज लिखते हैं, नोवेल लिखते हैं, ठीक है, ड्रामा लिखते हैं या कोई न्यूज़ आर्टिकल्स लिखते हैं, तो आपने देखा होगा कि sentences बहुत बड़े-बड़े हैं, जल्दी फुल स्टॉप ही नहीं मिलता है। तो क्या यहाँ पर जब बड़े-बड़े sentences होते हैं तो इसको समझना क्यों डिफिकल्ट होता है? ये इसलिए होता है ना क्योंकि आप लोग sentences को एनालाइज करना नहीं जानते हो। Sentences में क्या-क्या एलिमेंट्स हो सकते हैं, क्या-क्या उसके पार्ट हो सकते हैं, मतलब sentences, sentences को एक तरह से हम कह सकते हैं कि इसमें हम लोग जानेंगे, उसका पार्ट पूरा पूरा खोल करके जानेंगे कि sentences में क्या-क्या चीजें होते हैं, क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं और कैसे हम छोटे sentences को एक लॉन्गर sentences में हम उसको कंबाइन कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो उसी को बेसिकली हम क्या बोलते हैं, synthesist बोलते हैं। जब स्मॉलर sentences को आप कंबाइन करके जब बड़ा sentence बनाते हो, लॉन्गर sentences बनाते हो, तो उसी को हम synthesist कहते हैं। बात समझ में आ रही है? और TRANSFORMATION, TRANSFORMATION बेसिकली होता है कि sentence को, sentence के फॉर्म को चेंज करना, sentence के रूप को चेंज करना बिना मीनिंग को चेंज किए हुए। और ANALYSIS का मतलब तो समझ रहे हैं कि हम बिल्कुल विश्लेषण करेंगे कि बड़े-बड़े sentences में क्या-क्या चीजें होती है, ठीक है। चलिए, तो अब हम धीरे-धीरे अब हम लोग इस चीज़ को स्टार्ट करेंगे और बढ़ेंगे। तो एक बात ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा बुक टू में बहुत ज़्यादा चीज़ें दी हुई, दी हुई है, तो हम क्या करेंगे, जैसे चैप्टर वन हमने आज स्टार्ट कर दिया, तो चैप्टर वन में जितने भी चीज़ें हैं ना, हम एक वीडियो में कंप्लीट नहीं करेंगे, क्योंकि एक वीडियो में कंप्लीट करेंगे तो बहुत वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। जिस तरह से मैंने बुक वन के लिए सारा प्लेलिस्ट बना दिया था, बुक टू का भी मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा। तो इसमें जो है ना, हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कंसेप्ट वाइज वीडियोस को कंप्लीट करेंगे ताकि वीडियो भी छोटा रहे और मुझे भी समझाने का टाइम मिले प्रॉपर, ताकि मैं किसी कंसेप्ट को अच्छे से आपको समझा पाऊँ। तो जरा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। देखो यहाँ ध्यान दीजिएगा, पहले कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर लिए हुए हैं और एग्जाम्पल्स में देखो क्या है, छोटे छोटे sentences है। देखो पहला sentence क्या है, पहला sentence है a poor man was going to his village. दूसरा sentence है ही फाउंड अ बैग। तीसरा sentence है the bag was full of golds. तो यहां देखना, यहां पर तीन sentences है। Sir please tell me how to, how to we can improve our writing skills. आ, उसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा कि कैसे हम अपने राइटिंग स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं उस पर ही टिप्स देना शुरू कर दूं इस वीडियो में तो पता चलेगा कि हमारा टॉपिक कुछ और था और हम कुछ और चीज़ पढ़ाने लगे, ठीक है। तो मैंने आपके बात को नोट कर लिया, उस पर भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। तो देखो यहां पर तीन छोटे-छोटे sentences है। एक तो sentence देखो क्या है, पहला sentence है।
पहला sentence है a poor man was going to his village. दूसरा sentence है ही फाउंड अ बैग, और थर्ड sentence है the bag was full of gold coins. तो देखो यहाँ पर जब हम छोटे-छोटे sentences जब हम बोल रहे हैं तो इससे फायदा एक ये हो रहा है कि हमें चीजें समझ में आता रही। क्या समझ में आ रहा है कि एक पुअर मैन जो था वो अपने गाँव जा रहा था, ठीक है, आ, उसे मिला क्या, उस आदमी को मिला एक बैग मिला। भाई बैग में क्या था, bag was full of gold coins. बात समझ में आ रही, कितना आसानी से हमें समझ में आ गया छोटे-छोटे sentences. लेकिन इसमें दिक्कत क्या है ना, इसमें हमें जिस बात को हम एक ही sentence में कह सकते थे, इस पूरे बात को हम एक ही sentence में कह सकते हैं, लेकिन इसके लिए जब हम अलग-अलग तीन sentences में इस बात को बोल रहे हैं तो इसमें हो क्या रहा ना कि बार-बार पॉज लेना पड़ रहा है। तो जरा ध्यान दीजिएगा कि क्या ऐसा हो सकता है कि ये तीनों sentence को, ये तीनों sentence को मिला करके, ये तीनों sentence को एक साथ मिला करके क्या हम इसको एक ही, अ, एक लॉन्ग sentence बना सकते हैं? क्या एक ही sentence में हम ये तीनों बात को कह सकते हैं? तो लॉन्गर sentences आखिर बनते कैसे हैं? तो मैं बता रहा हूं लॉन्गर sentences बनते कैसे हैं। जब भी आपको लॉन्गर sentences बनाना हो तो आपको छोटे-छोटे sentences को कंबाइन करना पड़ेगा, एक साथ मिलाना पड़ेगा। लेकिन छोटे-छोटे sentences को एक साथ मिलाने के लिए क्या-क्या चाहिए, उसके लिए सबसे पहले आपका sentence का ज्ञान होना चाहिए कि sentence हम कहते किसको है, sentence में Subject कौन होता है, sentence में Predicate कौन होता है। पहला चीज, पहला चीज तो sentence के बारे में आपको अच्छा जानकारी होना चाहिए। दूसरी बात, आपको फ्रेज के बारे में पता होना चाहिए कि फ्रेज होता क्या है, और फ्रेज के अलावे फिर आपको क्लाउज के बारे में पता होना चाहिए और कंजंक्शन। तो कुल मिला के sentence ही sentence, लेकिन sentence को बड़ा कौन करता है, sentence को बड़ा देखो कौन-कौन करता है। Sentence को बड़ा करने में किसका किसका हाथ है। Sentence को बड़ा, बड़ा करने में जो हाथ है ना, जो सबसे बड़ा जो हाथ है sentence को बड़ा करने में, वो है एक तो फ्रेज का, दूसरा है ठीक है क्लाउज का, और तीसरा है कंजंक्शन का, क्योंकि कंजंक्शन से ही हम sentences को, क्लाउजेस को जोड़ते हैं। कंजंक्शन का, कंजंक्शन का, ठीक है। ये तीन ऐसा फैक्टर है ना जो sentences को बड़ा करने में बहुत यूज होते हैं, तो इसलिए इन सब चीज के बारे में भी हम जानेंगे इस, इस, इस बुक में, ठीक है। तो देखो ध्यान दीजिएगा, अब क्या ना कि ये तीनों sentence को मिलाकर के हम एक sentence बना देंगे। तो जब ये तीनों sentence को हम मिलाकर के एक sentence बना देंगे तो देखो क्या sentence बनेगा। Sentence बनेगा, while going to his village a poor man found a bag which was full of gold coins. अब देखो ये जो तीन, आ, एक दो तीन, जो बात हम तीन sentences में कर रहे हैं उसी बात को, कंप्लीट बात को यहां पर हम एक ही sentence में कर दे रहे हैं। While going to his village a poor man found a bag which was full of gold coins. तो आपने देखा होगा जब आप इंग्लिश न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं या फिर आप कोई आर्टिकल्स या स्टोरीज पढ़ते हैं तो आपने देखा होगा कि कोई, आ, अनटिल और अनलेस की ये बच्चों वाली किताब हो, बच्चों वाली किताब में तो sentences आपको छोटा ही मिलेगा, लेकिन अदरवाइज आपको जो बुक्स जो पढ़ते हैं आप, जो भी आर्टिकल्स या व्लॉग्स पढ़ते हैं, जो भी न्यूज़ पढ़ते हैं आप, तो आपने देखा होगा कि sentences बहुत बड़े-बड़े होते हैं। तो sentences इस तरह से छोटे-छोटे sentences को बड़े कर दिए जाते हैं। लेकिन बड़े sentences, सर ये बात तो हम समझ गए, लेकिन सर बड़े sentences के अंदर क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, उन्हीं सारी चीजों को हम एनालाइज करेंगे आप, ठीक है। यहां तक क्लियर है, बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो यहां पर सबसे पहले हम sentence से स्टार्ट करेंगे। हालांकि बुक वन में भी sentence और Predicate के बारे में हमने सीखा था, फिर से हम लोग इसको दोहराते हुए चीजों को धीरे-धीरे आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग किसी भी भाषा का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है sentence, ठीक है। और sentence कैसे बड़ा करेंगे हम लोग छोटा से पहले सीखेंगे। Sentence का जो दो मेन पार्ट होता है उसके बारे में पहले जानेंगे। तो देखो यहां पर एक sentence हमने लिया एग्जाम्पल में, sentence क्या है, Sara won the first prize. अब देखो ये sentence है, Sara won the first prize. अब देखो इस sentence में दो पार्ट, किसी भी sentence में, किसी भी sentence में दो पार्ट होते हैं। अगर हम अगर मोटे तौर पे कहें तो किसी भी sentence का दो पार्ट होता है, दो बेसिक पार्ट होता है, ठीक है। अब ये दो बेसिक पार्ट कौन-कौन सा है, ये दो बेसिक पार्ट कौन-कौन सा है, एक तो होगा Subject, एक तो होगा Subject और एक होगा Predicate। बात समझ में आ रही है? एक होगा Subject और एक होगा Predicate। किसी भी sentence का अगर बेसिक तौर पे बात करें तो दो पार्ट होता है, दो मेन पार्ट होता है, एक होता है Subject और एक होता है Predicate। तो ये चीज आपने बुक वन में भी देखा था कि Subject हम किसको कहते हैं, Predicate हम किसको कहते हैं। फिर से मैं बताता हूं, देखो किसी भी sentence में हम Subject किसको कहते हैं। बहुत सारे लोगों ने आपको बताया होगा कि sentence में हम Subject उसको कहते हैं जो किसी काम को करता है, जो किसी एक्शन को परफॉर्म करता है। लेकिन ये बात कहीं कहीं गलत हो जाती है। तो कि Subject का एक्चुअल सही डेफिनेशन ये नहीं होगा कि जो काम करेगा वही Subject होगा, ठीक है। देखो Subject काम कर भी सकता है, Subject काम नहीं भी कर सकता है। आपने देखा होगा कि पैसिव वॉइस में Subject खुद से काम नहीं करता है, तो क्या वो Subject नहीं है? फिर भी वो Subject है। तो Subject हम उसको नहीं कहते हैं जो कि कोई एक्शन को परफॉर्म करता है। Subject हम उसे कहते हैं जिसकी हम चर्चा कर रहे हो, जिसकी चर्चा हो रही है किसी भी स्टेटमेंट में, किसी भी sentence में जिसकी चर्चा हो रही हो। चर्चा में या तो कोई व्यक्ति हो सकता है, या तो कोई पर्सन हो सकता है, या तो कोई दूसरा चीज हो सकता है, लेकिन जिसकी भी चर्चा हो रही हो ना, वही sentence का Subject होता है। तो देखो यहां पर हमने एक स्टेटमेंट दिया कि Sara won the first prize. अब देखो यहां चर्चा किसकी हो रही है, चर्चा प्राइज की हो रही है, सारा की हो रही है, यानी कि हमारा मेन डिस्कशन किस पे जा रहा है, सारा पे जा रहा है। तो इस sentence में चर्चा हो रहा है किसके बारे में, सारा के बारे में हो रहा है, तो इसी को हम Subject कहेंगे। देखो ध्यान देना, Subject का डेफिनेशन सबसे सटीक डेफिनेशन और कहीं भी गलत नहीं होता, सब जगह अप्लाई हो जाता है।
देखो Subject क्या होता है, हु और what the sentence is about. तो कहने का मतलब है कि किसी भी, आ, मतलब जो sentence है वो किसके बारे में है। Subject हम उसे कहते हैं कि sentence, जो भी sentence लिखा हुआ है वो sentence किसके बारे में है, वह sentence किसी व्यक्ति के बारे में है, वह sentence किसी चीज के बारे में है, ठीक है। तो हु या व्हाट यानी sentence किसके बारे में है, तो sentence है सारा के बारे में। Sentence किसके बारे में है, sentence सारा के बारे में। तो सारा क्या है, ये Subject है। सारा क्या है, sentence का Subject है। बात समझ में आ रही है? तो भाई Predicate किसको कहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। Predicate, the part of the sentence, the part of the sentence that tells something about the subject. अच्छा, sentence का वह पार्ट जो Subject के बारे में हमें कुछ एक्स्ट्रा बताता है, Subject के बारे में हमें कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन देता है, उसे Predicate कहते हैं। तो Subject क्या है भाई, Subject है सारा, और Subject सारा जो है इसके बारे में हमें क्या इंफॉर्मेशन मिल रहा है, इसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन मिल रहा है कि सारा फर्स्ट प्राइज जीत गई, सारा फर्स्ट प्राइज जीत गई। तो sentence का जो ये वाला पार्ट है वॉन द फर्स्ट प्राइज, ये हमें Subject के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है, Subject के बारे में हमें कुछ बता रहा है। तो ये क्या हो गया, ये Predicate हो गया। ये वाला पार्ट क्या हो गया, Predicate हो गया। ये वाला पार्ट जो है ये Predicate है। बात समझ में आ गया, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है कि किसी भी हम sentence में Subject किसको कहते हैं और Predicate किसको कहते हैं, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एक बात हमेशा ध्यान दीजिएगा कि किसी भी sentence में, चलो यहां पर ध्यान देना, यहां पर भी मैंने कुछ एग्जाम्पल लिया है। अब देखो धीरे धीरे sentence बड़ा होना शुरू होगा, बड़ा कैसे होता है, ठीक है। तो देखो यहां पर फिर से एक एग्जाम्पल है, dogs, dogs bark, dogs bark, ठीक है, डॉग्स बार्क। तो यहां पर मुझे बताना ये sentence है कि नहीं है, ये sentence है कि नहीं, हाँ ये sentence है, ठीक है। अब मुझे ये बताना कि इस sentence का Subject कौन है, इस sentence का Subject कौन है। भाई चर्चा किसकी हो रही है, चर्चा डॉग्स की हो रही है। चर्चा किसकी हो रही है, डॉग्स की हो रही है। तो ये क्या है, डॉग्स क्या है, डॉग्स जो है ना ये Subject है, ठीक है। अब देखो यहां पर Predicate कौन है, तो जो भी Subject को छोड़ने के बाद जो भी पार्ट बच जाएगा, जो Subject के बारे में हमें इंफॉर्मेशन देगा वो क्या होगा, वो होगा Predicate. तो ये बार्क क्या, ये Predicate है। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो Predicate के अंदर जो सबसे मेन पार्ट होता है, Predicate के अंदर जो एसेंशियल पार्ट होता है वो होता है वर्ब। बात को ध्यान से समझिएगा, Predicate के अंदर बहुत कुछ हो सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। Sentence में Subject आपको मिलेगा, वर्ब मिलेगा, ऑब्जेक्ट मिलेगा, ऑब्जेक्ट के अलावा भी तरह तरह के जो अलग अलग जो मॉडिफायर्स वगैरह होते हैं ये सारा आपको मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो ये सारा चीज जो है ना Subject को छोड़ने के बाद sentence में जितने भी आ, जितने भी जो पार्ट बच जाते हैं ना Predicate होते हैं, लेकिन Predicate का जो सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा जो होता है, जिसके बिना Predicate हम उसे नहीं कह सकते हैं, वो होता है वर्ब। तो एक बात हमेशा नोट कर लीजिएगा कि Predicate में verb is the essential part, verb is the essential element. बिना वर्ब के Predicate संभव नहीं है। जैसे देखो एक एग्जाम्पल मैं अलग से आपको देता हूं, ठीक है, चलिए यही इन्हीं एग्जाम्पल से आपको समझ में आ जाएगा। तो अब देखो यहां पर पहला sentence तो है डॉग्स बार्क, जिसमें Subject है डॉग्स और बार्क क्या है, ये वर्ब है, ठीक है। अब देखो सेकंड sentence को देखना, सेकंड sentence है dogs bark at strangers, dogs bark at strangers. अब यहां पर ध्यान देना, देखो पहले वाले sentence में Subject एक ही word का है और वर्ब भी एक ही word का है। भाई Subject भी एक word का है और वर्ब भी एक word का है। दूसरे वाले sentence में Subject एक word का है, दूसरे वाले sentence में Subject एक word का है, Subject एक word का है, ठीक है। लेकिन Predicate है ना, Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए, Predicate में एक word नहीं है, Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो जिसमें क्या है ना, जिसमें ये जो है बार्क जो है, बार्क जो है ये हमारा वर्ब है, बार्क क्या है, वर्ब है। तो ये पूरा के पूरा पार्ट Predicate कहलाएगा। देखो Predicate में एक भी word आ सकता है, एक से ज्यादा वर्ड्स भी आ सकते हैं, सभी का अलग अलग फंक्शन हो सकता है, लेकिन जिसमें सबसे ज्यादा जो जरूरी चीज है वो है वर्ब, ठीक है। तो आप मुझे एक बात बताना, क्या बिना वर्ब का कोई Predicate हो सकता है क्या? अगर इस sentence को हम ऐसे लिख दें, अगर इस sentence को हम ऐसे लिख दें कि डॉग्स, डॉग्स बार्क, ठीक है, फिर से मैं इसको लिखता हूं, dogs, dogs at, dogs at strangers, dogs at strangers, dogs at strangers. अब देखो चलो भाई ये तो Subject हो गया, चलिए हम मानते हैं ये तो Subject हो गया, डॉग्स तो Subject हो गया, ठीक है, डॉग्स तो Subject हो गया। अच्छा, Subject के बाद जितने भी वर्ड्स बच जाते हैं ना, उसे हम Predicate कहते हैं, उसे हम Predicate कहते हैं। लेकिन मुझे ये बताना, क्या हम इसे Predicate कह सकते हैं? हम इसे Predicate नहीं कह सकते हैं, ठीक है। इसे हम अभी भी Subject कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम इसे अभी भी Subject कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एट स्ट्रेंजर्स को हम Predicate नहीं कह सकते। क्यों नहीं कह सकते हैं? हम इसे Predicate क्यों नहीं कह सकते हैं? हम इसे Predicate इसलिए नहीं कह सकते हैं क्योंकि बिना वर्ब के Predicate संभव नहीं है, बिना वर्ब के Predicate संभव नहीं है। Predicate में कई सारे वर्ड्स आ सकते हैं, वर्ब के अलावे और भी कई सारे वर्ड्स, मॉडिफायर्स वगैरह आ सकते हैं, लेकिन बिना वर्ब के Predicate संभव नहीं है। तो इसलिए हम इसको Predicate नहीं कहेंगे क्योंकि यहां पर वर्ब मिसिंग है, यहां पर इस पार्ट में वर्ब मिसिंग है। तो एक बात आप नोट कर लीजिएगा कि बिना वर्ब के Predicate संभव नहीं है और इसलिए वर्ब जो है ना किसी भी Predicate का कंपलसरी पार्ट है, इसेंशियल पार्ट है, उसके बिना Predicate संभव नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो Predicate पहले वाले sentence में जो है Subject भी एक word का है, Predicate भी एक word का है। और Predicate हम इसको इसलिए कह पा रहे हैं, इसलिए कह पा रहे हैं क्योंकि यहां पर जो बार्क है ना ये वर्ब है, ये बार्क जो है ना वर्ब है, और अगर वर्ब है तो Predicate है, वर्ब नहीं है तो फिर Predicate कहीं से भी नहीं है। जैसे अगर हमने लिखा Rohan, Rohan helped, Rohan helped Sohan, अब मुझे बताना इसमें Subject कौन है। तो इसमें Subject जो है ये है रोहन, चर्चा किसकी हो रही है? रोहन का, तो ये Subject है और ये क्या, ये वर्ब है। और sentence में सोहन क्या, ये ऑब्जेक्ट है। लेकिन sentence का दो बेसिक पार्ट होता है, एक तो होता है Subject, और Subject को छोड़ने के बाद जितने भी वर्ड्स आते हैं including the verb, including the verb is called Predicate. तो ये Predicate है, ठीक है, ये Predicate है। बात समझ में आ रही है, क्योंकि इसमें वर्ब भी कंटेन कर रहा है, ठीक है। लेकिन क्या अगर हम ऐसे लिख दिए, ऐसे हम लिख दिए रोहन और सोहन हमने लिख दिया, तो सबसे पहली बात है ये तो sentence ही नहीं है, बिना वर्ब के sentence ही नहीं बनता है, बिना वर्ब का sentence बन ही नहीं सकता है। तो वर्ब किसी sentence का सबसे ना केवल Predicate का बल्कि sentence का भी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। बात समझ में आ रही है? तो इसमें अगर वर्ब आप बोल दोगे कि सर रोहन जो है ना ये Subject है और बाकी जो word बच गया ये Predicate है, भैया ये कैसे Predicate हो गया? कहीं से भी ये Predicate नहीं हो सकता है, ये Predicate नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इसमें तो वर्ब है ही नहीं, तो इसलिए हम इसे Predicate नहीं कह सकते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए तो देखो, तो अभी हमने देखा, फिर से मैं वही बात को बोलूंगा, मैं बार बार एक ही बात को इसलिए दोहराता हूं क्यों, क्योंकि कहीं ना कहीं आगे आने वाले जितने भी एग्जाम्पल होते हैं ना वो पहले वाले एग्जाम्पल से कनेक्टेड होते हैं। तो यहां पर Subject भी एक word का और Predicate भी एक word का, Subject भी एक word का और Predicate भी एक word का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हमने देखा सेकेंड sentence में कि Subject एक word का है, Subject अभी भी एक word का है, ठीक है। उसके बाद जो हमने देखा सेकेंड sentence में Subject जो है, Subject जो है ये एक word का है, ठीक है, लेकिन Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए, Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए। देखो प्रेडिकेट्स में एक यहां भी word आ गया, ठीक है, Predicate में एक ये word हो गया, दूसरा ये word हो गया, तीसरा ये word हो गया। तो Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए, लेकिन Subject हमारा क्या है, एक ही word का है। तो किसी भी sentence में, किसी भी sentence में Subject एक word का हो सकता है, लेकिन Predicate कई वर्ड्स के हो सकते हैं इंक्लूडिंग द वर्ब, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम थर्ड sentence अगर देखते हैं तो थर्ड sentence में, थर्ड sentence में।
Subject देखो कौन है, Subject जो है ना ये पूरा के पूरा Subject है, Subject जो है ना ये पूरा के पूरा Subject है, ठीक है, ये पूरा के पूरा Subject है, ये पूरा के पूरा Subject है। और देखो ये हमारा वर्ब है, ध्यान दीजिएगा जो वर्ब होता है ना, देखो किसी भी sentence में वर्ब, वर्ब से पहले वाला जो पार्ट होता है, वर्ब से पहले वाला जो पार्ट होगा वो Subject का पार्ट होगा, वो Subject का पार्ट होगा। वर्ब से पहले वाला जो पार्ट होगा Subject का पार्ट होगा। तो ये पूरा के पूरा Subject का पार्ट है, ठीक है। और ये इधर Predicate का पार्ट हो गया, ये यहाँ से जो हो गया ना ये Predicate का पार्ट हो गया। तो देखो यहाँ Predicate में जब हम देख रहे हैं, यहाँ जब हम Predicate में देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं Predicate में कई सारे वर्ड्स आ गए, एक word तो नहीं है, एक word ये है, ये दूसरा word है, ये तीसरा word है। और हम Subject की बात करें तो इस बार Subject भी एक word का नहीं है, इस बार Subject भी एक word का नहीं है, इस बार Subject भी कई वर्ड्स का है। तो Subject में भी देखो एक word तो डॉग हो गया, दूसरा इन प्रेपोजिशन हो गया, और तीसरा देखो आर्टिकल है, चौथा word देखो क्या है, चौथा ये स्ट्रीट्स है, dogs in the streets bark at strangers. तो अब यहाँ पर Subject की अगर हम बात करें तो Subject में भी कई सारे वर्ड्स आ गए, और अगर हम Predicate की बात करें तो Predicate में भी कई सारे word आ गए, Predicate में भी कई सारे वर्ड्स आ गए। तो ऐसे ऐसे sentences हमारे बड़े बड़ा होने लगते हैं, ऐसे ऐसे sentences हमारा क्या होता है, ये बड़ा होने लगता है। बात समझ में आ रही है? तो देखो तो इसका आखिर काम क्या है, चलिए अब इसको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं हम लोग। तो देखो सर, अगर ये पूरा के ये अगर Subject है, अगर ये Subject का पार्ट है, मैं इसको Subject नहीं बोल रहा हूं, लेकिन ये कंप्लीट जो है ना ये Subject का पार्ट है, ठीक है। तो इसके अंदर भी एक्चुअल Subject होगा। अब एक बात मैं बताता हूं, ये बात एकदम से कान खोल करके सुन लेना आप लोग। Subject के जगह पे किसी भी sentence में Subject के जगह पे कौन आ सकता है? Subject के जगह पे दो ही चीज आ सकता है, Subject के जगह पे दो ही चीज आ सकता है, एक तो नाउन आएगा और दूसरा नाउन इक्विवेलेंट, दूसरा नाउन इक्विवेलेंट। Subject के जगह पे आने का अधिकार दो ही को है, एक तो है नाउन और एक है नाउन इक्विवेलेंट। बात समझ में आ रही है? तो नाउन इक्विवेलेंट का मतलब हो गया कोई भी ऐसा word या कोई भी ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो कि नाउन का काम कर सकता है, नाउन का जगह ले सकता है, उसको भी हम Subject के जगह पे लाते हैं, ठीक है। तो Subject के जगह पे दो ही चीज आता है, या तो नाउन आता है या तो नाउन का इक्विवेलेंट आता है, ठीक है, या तो नाउन आता है या तो नाउन का इक्विवेलेंट आता है, ठीक है। हाँ, ये सेकंड बुक है, बिल्कुल ये सेकंड बुक है, ठीक है, ये सेकंड बुक है, ठीक है। चलिए, तो या तो Subject के जगह पे, देखो Subject के जगह पे या तो नाउन आएगा या तो नाउन का इक्विवेलेंट आएगा। नाउन का इक्विवेलेंट का मतलब हो गया जो नाउन ना हो, जो अपने, जो देखने से नाउन ना हो लेकिन काम किसका करे, फंक्शन किसका करेगा, नाउन का करेगा। चाहे वो एक सिंगल word हो, चाहे वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो, अगर वो नाउन का काम कर सकता है, नाउन का फंक्शन ले सकता है, नाउन का फंक्शन कर सकता है, तो ये सभी क्या कहलाएंगे, नाउन इक्विवेलेंट कहलाएंगे। ठीक है, तो देखो ध्यान दीजिएगा, Predicate से पहले जो जितने पार्ट होते हैं ना, सारा वो Subject का पार्ट होता है। ये Subject पार्ट है, Subject का पार्ट है ये। लेकिन अब आपको इसमें एक्चुअल Subject आपको ढूंढना पड़ेगा, इसमें आपको एक्चुअल Subject ढूंढना पड़ेगा। तो एक बात ध्यान दीजिएगा, जैसे Predicate में भी कई सारे वर्ड्स होते हैं, तो Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन होता है? Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट और एसेंशियल पार्ट होता है वर्ब होता है। कौन होता है? वर्ब होता है। ठीक है, तो उसी तरीके से अगर Subject में भी ढेर सारे वर्ड्स आ जाए, Subject भी, Subject में भी ढेर सारे वर्ड्स आ जाए, तो उसमें भी Subject के अंदर भी मेन पार्ट होगा, Subject के अंदर भी मेन पार्ट होगा। तो Subject के अंदर जो मेन पार्ट या मेन Subject जो होगा ना, वो, वो क्या होगा? वो, वो या तो कोई नाउन होगा, या तो वो कोई नाउन इक्विवेलेंट होगा, या तो वो कोई नाउन इक्विवेलेंट होगा, या तो कोई वो नाउन इक्विवेलेंट होगा। तो जरा अब ध्यान देना, ठीक है, अभी हम लोग Subject पे काम करते हैं। अब देखो ये Subject, ये पूरे के पूरे जो Subject का पार्ट है, इसमें नाउन कौन है? सर यहाँ पर नाउन जो है ना ये डॉग्स है, नाउन जो है ना ये डॉग्स है, ये नाउन जो है ना ये डॉग्स है। सर नाउन तो स्ट्रीट्स भी है, लेकिन स्ट्रीट्स को यहाँ पर हम साथ में, यहाँ पर स्ट्रीट्स को हम नाउन तो स, अगर अकेले हम स्ट्रीट देखें तो स्ट्रीट नाउन है, लेकिन यहाँ स्ट्रीट को हम अकेले नहीं देख सकते हैं। ये स्ट्रीट जो है ना ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स के साथ है, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स के साथ है, इन द स्ट्रीट्स आया। बात समझ में आ रही? तो ये जो इन द स्ट्रीट्स जो है, मैं इसको मिटा करके बताता हूँ, ये जो है ना ये आपका नाउन है, और ये जो है ना in the streets, in the streets ये फ्रेज है, ये फ्रेज है। किसी भी sentence में ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसका कंप्लीट नहीं आधा मीनिंग निकलता है उसे हम फ्रेज कहते हैं। तो ये फ्रेज है। अब ये फ्रेज काम क्या कर रहा है, ये फ्रेज काम क्या कर रहा है, तो ये काम क्या कर रहा है, ये इस डॉग को, इस, इस डॉग को क्या कर रहा है, इस डॉग का क्वालिटी बता रहा है, एक तरह से इस डॉग को मॉडिफाई कर रहा है, इस डॉग को मॉडिफाई कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो इतना ध्यान दीजिएगा, कोई भी ऐसा word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स या कोई भी फ्रेज जो किसी, जो, अ, किसी नाउन को, किसी नाउन में कुछ नया क्वालिटी बताएगा, उसको मॉडिफाई करेगा, उसमें, अ, एक नया कैरेक्टरिस्टिक जोड़ेगा, उसे हम Attributes कहते हैं। क्या कहते हैं? Attributes कहते हैं। तो यहां पर जो है ना, एक बात, एक बात मुझे बताइएगा कि इन द स्ट्रीट्स जो है ना, ये कहीं ना कहीं ये इस जो नाउन है डॉग्स, ये इसको मॉडिफाई कर रहा है, एक तरह से इसकी विशेषता बता रहा है। भाई कौन सी डॉग्स जो कि स्ट्रीट्स में पाए जाते हैं, कौन सी डॉग जो कि स्ट्रीट्स में पाए जाते हैं। तो इन द स्ट्रीट्स जो है ना, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो है ये डॉग्स को क्या कर रहा है, मॉडिफाई कर रहा है। तो जो भी, तो इसका मतलब है कि ये तो फ्रेज है, ये तो फ्रेज है, ये फ्रेज है और ये डॉग्स को मॉडिफाई कर रहा है, यानी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है। और जो भी word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स नाउन को मॉडिफाई करता है उसको हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम एडजेक्टिव कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो Subject में देखो, Subject, एक्चुअल Subject तो एडजेक्टिव कभी भी नहीं हो सकता है। एक्चुअल Subject एडजेक्टिव कभी भी नहीं हो सकता है। एक्चुअल Subject कौन होगा, एक्चुअल Subject नाउन होगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस sentence का जो एक्चुअल Subject है वो डॉग्स है, ना कि इन द स्ट्रीट्स है। इन द स्ट्रीट्स जो है ना, ये पार्ट ऑफ द Subject है, ये पार्ट ऑफ द Subject है, बट एक्चुअल Subject नहीं है, ठीक है। तो यहां पर हमारा जो सिंपल Subject है वो कौन है, ये डॉग है। ये डॉग क्या हमारा सिंपल Subject है, ये सिंपल Subject है, सिंपल Subject है, ये सिंपल Subject है, ठीक है। और सिंपल Subject को हम Subject word भी कहते हैं, सिंपल Subject को हम Subject word भी कहते हैं, Subject word भी कहते हैं, इसे हम Subject word भी कहते हैं। तो ध्यान देना, आगे जब मैं क्लासेस को आगे जिस तरह से कंटिन्यू करेंगे क्लास को हम, तो आगे आपको Subject word बार बार मिलेगा, ये टर्म आपको बार बार मिलेगा। तो आप जान जाइए कि Subject word हम किसे कहते हैं, Subject word हम किसे कहते हैं। तो Subject word हम आ, किसी भी आ, sentence में उसे कहते हैं जो हमारा मेन Subject का काम करता है। तो हमारा मेन Subject का काम कौन कर रहा है, डॉग्स कर रहा है, ना कि इन द स्ट्रीट्स कर रहा है। भाई ये तो मॉडिफाई करने का काम कर रहा है, ये तो इस, ये तो इस डॉग्स को मॉडिफाई करने का काम कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो डॉग्स हमारा क्या है, Subject word है। यहां तक क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया? हाँ, फ्रेज नाउन नहीं होता अकेले, उसका कोई सेंस नहीं होता जी, बिल्कुल ठीक है। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। देखो बहुत ही ये ऐसा कंसेप्ट है ना कि इसमें समझाने में टाइम लगेगा, लेकिन आ, मुझे समझाने में टाइम लगेगा और आप लोगों को भी टाइम देना पड़ेगा। और एक बार अगर आपने टाइम दे दिया ना तो बार बार इस चीज़ को पढ़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसलिए मैं एक बात को थोड़ा टाइम लेकर के समझाता हूँ। बात समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर डॉग्स को हम मेन Subject कह रहे हैं। मेन Subject इसलिए कह रहे हैं क्योंकि किसी भी sentence में मेन Subject वो होता है जो या तो नाउन हो या तो नाउन का इक्विवेलेंट हो। तो नाउन का काम कौन कर रहा है, डॉग्स कर रहा है। बाकी इन द स्ट्रीट्स जो है ना, ये एक फ्रेज है और ये एक तरह से मॉडिफाई कर रहा है। जो भी जो भी word या ग्रुप ऑफ वर्ड्स नाउन को या नाउन इक्विवेलेंट को मॉडिफाई करता है ना, वो कभी भी Subject नहीं हो सकता है। वो क्या होगा, वो मॉडिफायर होगा, एडजेक्टिव होगा। बात समझ में आ रही है? तो पहला टर्म तो हमने सीख गया क्या, Subject word. पहला टर्म तो हमने सीखा Subject word.
Subject word. और दूसरा देखो क्या है, दूसरा जो भी word या ग्रुप ऑफ word, जो भी word या ग्रुप ऑफ word जो Subject के क्वालिटी के बारे में बताएगा, जो Subject के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताएगा, Subject के क्वालिटी के बारे में बताएगा, या Subject में कुछ नया इंफॉर्मेशन जोड़ने का काम करेगा, तो उसे हम Attribute कहते हैं। तो एक तरह से ये इन द स्ट्रीट्स जो है ना, ये फ्रेज है, लेकिन फ्रेज के साथ इसका नाम क्या है यहाँ पर, यहाँ पर इसका नाम है Attribute, इसका नाम है Attribute, इसका नाम है Attribute, इसका नाम क्या है, Attribute है। तो ध्यान देना, फ्रेज तो सर कहीं पर भी यूज हो सकता है, तो यहाँ पर भी फ्रेज है। तो जिस तरह से आप डॉग्स को Subject word कह रहे हो, जिस तरह से आप डॉग को Subject word कह रहे हो, तो सर इन द स्ट्रीट को आप क्या कहोगे, तो ये Attribute है। ये किसका Attribute है, ये Subject का Attribute है। किसका Attribute है, ये Subject का Attribute है। Attribute किसको बोलते हैं, जो हमें Subject के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दे, या Subject के क्वालिटी के बारे में बात करें, Subject के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करें, या फिर वो Subject का पार्ट हो, या फिर वो Subject का पार्ट हो, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, Attribute कहते हैं। कैसा Attribute हो गया, Subject Attribute या फिर Attribute टू Subject. तो इन द स्ट्रीट जो है ना, यह है Attribute टू द Subject यानी Subject word. ये बात क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे चलते हैं। देखिए अब यहां पर हमने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं। अब एग्जाम्पल्स में सबसे पहले मैं आपको समझाऊंगा Subject Attribute के बारे में, ठीक है, Attribute to the Subject word, Attribute to the Subject word. इसके बाद हम लोग वर्ब की, वर्ब में कौन-कौन से qualification आ सकते हैं वो हम लोग अगले वीडियो में जानेंगे, लेकिन आज हमें मेनली Subject पे फोकस करना है, Subject पे ध्यान देना कि Subject बड़ा कैसे होते हैं। हम Subject, अ, Subject Attribute में कौन-कौन आ सकता है। अभी हमने देखा कि Subject Attribute में एक फ्रेज आ रहा था, लेकिन Subject Attribute में कोई भी आ सकता है, एक सिंगल word भी आ सकता है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स भी आ सकता है, एपोजिशन आ सकता है, पार्टिसिपल आ सकता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन आ सकता है। देखिएगा पहले एग्जाम्पल में देखिए, पहले एग्जाम्पल में देखिए, तो पहले एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, पहले एग्जाम्पल की हम बात करें, faithful dogs eagerly await their owners return. भाई वफादार कुत्ते जो होते हैं ना, अपने मालिक का आने का इंतजार करते हैं। तो देखो यहां पर sentence में चर्चा किसकी हो रही है, भाई डॉग्स की चर्चा हो रही है, यानी यही नाउन भी है और इसकी चर्चा हो रही है, तो ये हमारा Subject word है। जब मैं एस डब्ल्यू लिखूंगा ना तो समझ जाना Subject word. Subject word का मतलब किसी भी sentence का मेन Subject, किसी भी sentence का मेन Subject, ठीक है, Subject word. तो डॉग्स क्या है, डॉग्स हमारा क्या है, डॉग्स जो है ना ये Subject word है, और Subject आ, देखो, और इसके बाद वाला जो पार्ट है eagerly awaits for their owners return, तो ये Predicate हो गया, ये Predicate हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या Subject एक सिंगल word का है? क्या यहाँ पर Subject एक सिंगल word का है? सर सिंगल word का नहीं है, इसके साथ एक word और लगा हुआ है, इसके साथ एक word और लगा हुआ है। तो ये word क्या कर रहा है? ये word डॉग्स की विशेषता बता रहा है भाई, इसका, इसको क्या कर रहा है? मॉडिफाई कर रहा है। तो एक तरह से जो भी word, जो भी word या जो भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स Subject को मॉडिफाई करे उसे हम Subject Attribute कहते हैं। तो यहाँ पर फेथफुल जो है ना, ये Attribute है, ये Attribute है, लेकिन साथ ही साथ ये नाउन को अगर डिस्क्राइब कर रहा है तो एडजेक्टिव भी है। तो हम कह सकते हैं कि इस sentence में जो Subject Attribute है ना, वो एक एडजेक्टिव है। इस sentence में जो Subject Attribute है वो एक एडजेक्टिव है। फिर से बोलना, ठीक है, इस sentence का जो Attribute है वो एक एडजेक्टिव है। क्यों एडजेक्टिव है? क्योंकि फेथफुल word डॉग्स नाउन को क्या कर रहा है, उसको मॉडिफाई कर रहा है। जो भी word नाउन को मॉडिफाई करता है वो एडजेक्टिव कहलाता है। तो यहाँ पहले वाले sentence में जो हमारा Subject Attribute है वो है एडजेक्टिव। बात सही, किसी को कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया। चलिए अब सेकंड वाले एग्जाम्पल हम देखते हैं। A dog is a faithful animal. तो यहाँ पर भी डॉग की चर्चा हो रही है, मैंने एक ही जैसा Subject लिया ताकि उसको समझाने में और आसान हो, ठीक है। तो यहाँ पर डॉग हमारा क्या Subject word है, एस डब्ल्यू का मतलब Subject word है, ठीक है। और ये पूरा के पूरा पार्ट जो है ना, ये Predicate है, ये पूरा के पूरा पार्ट जो है Predicate है। तो यहाँ पर मुझे बताना सिंगल word क्या है Subject में? डॉग है, लेकिन इसके साथ और क्या आ गया है? इसके साथ आर्टिकल ए आया है, इसके साथ आर्टिकल ए आया है। तो ये कहीं ना कहीं किसका Attribute है, मतलब किसका पार्ट है? Subject का ही पार्ट है। ये आर्टिकल भी किसका पार्ट है? Subject का ही पार्ट है, यानी इस डॉग को ही आ, एक तरह से मॉडिफाई करने के लिए, डिटरमिन करने के लिए आया है। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर जो Subject के साथ जो जुड़ रहा है, Subject के साथ जो एक नया कैरेक्टरिस्टिक जो जोड़ रहा है, वो क्या एक आर्टिकल है। तो हम कह सकते हैं कि सेकंड जो sentence है उसका जो Subject Attribute है वो एक आर्टिकल है। क्या है? वह एक आर्टिकल है। बात समझ में आ रही है? उसके बाद हम अगर थर्ड sentence की बात करें तो थर्ड sentence में my dog is too friendly, my dog is too friendly. तो यहाँ पर हमारा मेन Subject कौन है? Subject word कौन है? डॉग है। Subject word कौन है? डॉग है, ठीक है। और इधर वाले पार्ट क्या हो गए? Subject के बाद वाले पार्ट क्या होते हैं? Predicate होते हैं। तो अब मुझे ये बताना कि Subject तो हमारा ये है, लेकिन इसके साथ एक्स्ट्रा word कौन सा जुड़ गया? एक्स्ट्रा word इसमें माई जुड़ रहा है। एक्स्ट्रा word कौन जुड़ रहा है? माई जुड़ रहा है। तो माई भी एक तरह से क्या है? इस Subject का Attribute है, लेकिन माई वास्तव में है क्या? माई एक, एक प्रकार का एडजेक्टिव है। कैसा एडजेक्टिव है? इसे हम पजेसिव एडजेक्टिव बोलते हैं। जब मैंने आपको बुक वन में एडजेक्टिव पढ़ाया था तो टाइप्स ऑफ एडजेक्टिव में आपने देखा होगा माई, योर, हिज, देयर, ये सब पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। तो यहाँ जो Attribute है, यहाँ जो Subject का Attribute है, ये क्या है? ये एक पजेसिव एडजेक्टिव है। ये क्या है? ये पजेसिव एडजेक्टिव है। तो ये पूरे sentence में हम Subject Attribute के बारे में बात कर रहे हैं और Subject Attribute में कौन-कौन हो सकता है, कौन-कौन सी चीजें Subject Attribute का काम कर सकता है, उसके बारे में हम एनालाइज कर रहे हैं, ठीक है। बात समझ में आ गई? किसी को कोई दिक्कत नहीं है?
चलिए उसके बाद अगर हम अगले sentence की बात करें तो अगले sentence में Rahul's dog is aggressive, Rahul's dog is aggressive. अब अगेन यहां पर हम चर्चा किसकी कर रहे हैं, यहां पर हम चर्चा राहुल की नहीं कर रहे हैं, यहां चर्चा राहुल की नहीं हो रही है, मतलब एग्रेसिव राहुल नहीं है, एग्रेसिव राहुल नहीं है, यहां पर एग्रेसिव कौन है, एग्रेसिव डॉग है। तो इसका मतलब है कि डॉग हमारा Subject word हो गया, इसका मतलब है कि डॉग क्या है, Subject word है। और इसके बाद वाले जो पार्ट है ये Predicate है। वर्ब के साथ जो पार्ट आते हैं ना ये Predicate होते हैं, ठीक है। जो वर्ब के साथ पार्ट आते हैं वो सारे Predicate होते हैं, ठीक है। और Subject के साथ कोई एक्स्ट्रा पार्ट आता है तो वो सारे Attributes होते हैं Subject का। तो यहां पर डॉग जो है ना हमारा Subject word है और इसके साथ क्या रहा है, राहुल आ रहा है। लेकिन राहुल के साथ आपने देखा होगा, आप देख रहे हैं कि राहुल के साथ एपोस्ट्रोफ एस लग रहा है। राहुल जो है ना ये एक नाउन है, लेकिन इसके साथ ये एपोस्ट्रोफ एस लग रहा है। तो जब भी हम नाउन के साथ अगर हम एपोस्ट्रोफ एस लगाते हैं तो उसे हम पजेसिव केस बोलते हैं। पजेसिव केस को जेनेटिव केस भी कहा जाता है, जिससे हम क्या करते हैं, कोई, अ, पोजीशन बताते हैं, संबंध बताते हैं या अधिकार बताते हैं। तो यहां पर नाउन तो है लेकिन ये नाउन जो है ना पजेसिव केस में, कैसे हमें पता चला पजेसिव केस में, क्योंकि इसके साथ एपोस्ट्रोफ एस लगा हुआ है। तो यहां पर जो Attributes है, ये जो Subject word का जो Attributes है ना, ये राहुल्स है। कौन है, ये राहुल्स है। तो ये इसके बारे में एक नया कैरेक्टरिस्टिक जोड़ रहा है। तो राहुल्स जो है ये Subject word का क्या है, Attributes है। तो ये कौन सा केस में है, ये है पजेसिव केस में। तो इसे पजेसिव या जेनेटिव केस आप कह सकते हो। नाउन के साथ अगर हम एपोस्ट्रोफ एस जोड़ देते हैं तो इसे हम पजेसिव केस कहते हैं, और पजेसिव केस को ही वास्तव में हम जेनेटिव केस भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो next example, barking dogs seldom bite. भाई भौंकने वाले कुत्ते शायद ही काटते हैं, बहुत ही एक फेमस कहावत है। तो यहां ध्यान दीजिएगा, जो हमारा मेन जो Subject word है ना ये डॉग्स है। Subject word कौन है फिर से बताना, Subject word है डॉग्स है। Subject word कौन है, डॉग्स है, ठीक है। ये हमारा Subject word है। अब देखो इसके साथ Subject का पार्ट कौन बना रहा है, ये बार्किंग है। तो बार्किंग क्या हो गया, ये डॉग्स का Attributes हो गया, ठीक है। तो बार्किंग वास्तव में है क्या, तो ध्यान दीजिएगा, कभी भी कोई वर्ब, कभी भी कोई वर्ब आईएनजी का फॉर्म, आईएनजी के फॉर्म में हो और वो किसी नाउन को मॉडिफाई करता हो तो उसे हम पार्टिसिपल कहते हैं। क्या कहते हैं, पार्टिसिपल। तो यहां पर जो Attributes है, यहां पर जो Subject Attributes है, ये है पार्टिसिपियल एडजेक्टिव है, या फिर आप केवल पार्टिसिपल भी कह दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे केवल पार्टिसिपल भी कह दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो पार्टिसिपियल एडजेक्टिव, पार्टिसिपियल एडजेक्टिव हम किसे कहते हैं? पार्टिसिपल एडजेक्टिव जब हम वर्ब को एडजेक्टिव की तरह यूज करते हैं उसे हम पार्टिसिपल एडजेक्टिव कहते हैं। और पार्टिसिपल एडजेक्टिव में जो वर्ब होते हैं ना वो दो ही फॉर्म में मिल सकते हैं, या तो आईएनजी के फॉर्म में मिलेंगे या तो वर्ब का थर्ड फॉर्म मिलेंगे। रहेंगे वर्ब लेकिन काम करेंगे एडजेक्टिव का, किसी नाउन और प्रोनाउन के क्या करेंगे, उसकी विशेषता बता, बताएंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है?
तो यहाँ पर जो Subject Attribute है ना, ये कौन है? बार्किंग है। कौन है? ये बार्किंग है Subject Attribute, जो कि एक पार्टिसिपल है, जो कि एक पार्टिसिपल है, ठीक है। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, dogs in the streets bark at strangers. देखो सेम एग्जांपल फिर से आ गया जो अभी भी हमने पिछले स्लाइड में देखा था। तो Subject हमारा कौन, Subject हमारा कौन है? तो Subject हमारा यहाँ जो है ना ये डॉग्स है, ये हो गया Subject word, ये हो गया Subject word. और बार्क एट नाइट वर्ब को लेकर के, वर्ब के साथ जितने भी, वर्ब के साथ और उसके साथ जितने भी वर्ड्स होते हैं ये सारे Predicate कहलाते हैं। तो ये तो Predicate हो गया, लेकिन Subject हमारा मेन Subject कौन है? डॉग्स है, ठीक है। और Subject के पार्ट को कौन बना रहा है? In the streets, in the streets, ठीक है। तो इन द स्ट्रीट्स जो है ये कहीं ना कहीं क्या कर रहा है, ये, ये Attributes कर रहा है। किसको Attributes कर रहा है? Subject word को Attributes कर रहा है। तो इन द स्ट्रीट अपने आप में क्या है? इन द स्ट्रीट अपने आप में एक फ्रेज है, ये अपने आप में एक फ्रेज है। और काम क्या कर रहा है? एडजेक्टिव का काम कर रहा है, इसकी विशेषता बता रहा है, डॉग्स की विशेषता बता रहा है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो इस sentence में जो Subject Attribute है ये एक फ्रेज एडजेक्टिव है, ये एक फ्रेज एडजेक्टिव है। बात समझ में आ गया। उसके बाद देखो यहाँ से हमने ये डॉग्स वाले जो मैं बार बार Subject word में ले रहा हूँ, यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। Sentence कोई भी हो, Subject कोई भी हो, हमें उससे मतलब नहीं है, मतलब हमें है कि Subject एक्चुअल में है कौन, ठीक है। तो इसके बाद ये वाले जो sentence जो हमने लिया है, इस sentence में मुझे बताना Subject word कौन है। मैं आपको पांच सेकंड का टाइम देता हूं, फटाफट बताइएगा। Rocky my friend eats too much, भाई कौन है रॉकी? बहुत ज्यादा खाता है। Rocky my friend eats too much. अब मुझे बताइएगा ये जो sentence है इसमें Subject word कौन है, इसमें Subject word कौन है, फटाफट बताइएगा। चलिए फटाफट बताइए। सर सिर्फ फ्रेज एडजेक्टिव है या कोई और फ्रेज आ सकता है? सिंपल सी बात है, मतलब वो नहीं है, मतलब है कि कोई भी फ्रेज आ जाए, अगर वो किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है तो एडजेक्टिव है। कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स आ जाए, अगर वो किसी नाउन को मॉडिफाई कर रहा है तो वो तो वो क्या है, वो एडजेक्टिव है, बस, ठीक है। फ्रेज जो है ना, आपने फ्रेज में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो बुक टू में भी फ्रेज पढ़ेंगे। फ्रेज का भी अलग अलग टाइप होता है उसके फंक्शन के हिसाब से। तो जैसे एक सिंगल word अलग अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूप में काम कर सकता है, तो ग्रुप ऑफ वर्ड्स यानी कि फ्रेज का भी अलग अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच हो सकता है। वो फ्रेज नाउन का भी काम कर सकता है, वो फ्रेज एडजेक्टिव का भी, एडजेक्टिव का भी काम कर सकता है, वो एक adverbial फ्रेज भी हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि sentence में वो फ्रेज कहाँ पर यूज हो रहा है, उसका फंक्शन क्या है, उस पर डिपेंड करता है। तो इसमें Subject word कौन है? तो इसमें Subject word जो है ना, देखो Rocky my friend it's too much, चर्चा किसकी हो रही है? चर्चा रॉकी की हो रही है। चर्चा किसकी हो रही है? चर्चा रॉकी की हो रही है। तो रॉकी हमारा ये एक सिंगल word Subject है और मेन Subject है, इसको हम Subject word कहेंगे। ये हमारा Subject word है। भाई इट्स टू मच जो है ना, ये तो Predicate हो गया, ये तो Predicate हो गया, ठीक है। तो भैया Subject रॉकी है और इट्स टू मच Predicate है, तो फिर ये बीच में कहाँ से आ गया? ये माय फ्रेंड बीच में कहाँ, कहाँ से आ गया? तो माय फ्रेंड जो है ना, ये फ्रेंड नाउन है। तो अगर किसी नाउन के बाद, अगर किसी नाउन के बाद ऐसे कॉमा आकर के, जनरली कॉमा आता है, किसी नाउन के बाद अगर कोई दूसरा नाउन आ जाए, ठीक है, और वो नाउन अकेले भी आ सकता है, अपने साथ कुछ और भी वर्ड्स लेकर के आ सकते हैं, और वो नाउन जो है ना वो वापस अपने से पहले वाले नाउन को डिस्क्राइब करे, अपने से पहले वाले नाउन को डिस्क्राइब करे, तो इस वाले नाउन को पता है हम क्या कहेंगे? इस वाले नाउन को हम एपोजिशन कहेंगे, इसे हम एपोजिशन कहेंगे, इसे हम एपोजिशन कहेंगे, ठीक है। तो फिर से सुनो, कोई भी नाउन अगर किसी नाउन के ठीक बाद आता है, अपने से पहले आने वाले नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए, उसको एक्सप्लेन करने के लिए, उसके मीनिंग को एक्सप्लेन करने के लिए, तो उस नाउन को बोलेंगे noun in apposition, noun in apposition. जैसे बोला, ठीक है, अ, Sachin Tendulkar the master blaster, ठीक है, या फिर Sachin Tendulkar the god of cricket. तो सचिन तेंदुलकर के बाद हमने बोला द गॉड ऑफ क्रिकेट। तो यहाँ पर द गॉड ऑफ क्रिकेट जो है ना, ये किसको, किसका इंफॉर्मेशन दे रहा है? सचिन का दे रहा है, सचिन एक नाउन है, या सचिन के मीनिंग को क्या कर रहा है, उसको एक्सप्लेन कर रहा है, उसको डिस्क्राइब कर रहा है। तो द गॉड ऑफ क्रिकेट क्या हो गया, ये एपोजिशन हो गया। बात समझ में आ रही है, ये एपोजिशन हो गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये रॉकी तो सबसे पहली बात है, रॉकी तो क्या है, Subject word है, ये Subject word है, पहली बात ये Subject word है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि रॉकी एक नाउन है और इसके मीनिंग को कौन एक्सप्लेन किया, इसके बारे में हमें, अ, एक्स्ट्रा जानकारी कौन दिया, इसके बारे में इसके मीनिंग को डिस्क्राइब कौन किया, रॉकी को डिस्क्राइब कौन किया, तो माय फ्रेंड। और माय फ्रेंड में फ्रेंड क्या एक नाउन है। तो एक नाउन आकर के वो अपने दूसरे नाउन को क्या करे, उसको एक्सप्लेन करे, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको एपोजिशन बोलते हैं। तो ये जो है ना माय फ्रेंड जो है ना, ये एपोजिशन है, ये एपोजिशन है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और इतना ध्यान देना कि एपोजिशन में, एपोजिशन में कौन आता है, नाउन आता है। वो नाउन अकेले भी आ सकता है या फिर वो नाउन के साथ कुछ एक्स्ट्रा word भी आ सकते हैं, कोई एडजेक्टिव वगैरह आ सकता है। जैसे कि देखो यहाँ पर माई आ गया, ठीक है। तो पहली बात ये हो गया। दूसरी बात ये है कि एपोजिशन के दोनों बगल में ऐसे कॉमा लगाना, अगर सब, Subject के बाद जब एपोजिशन आता है तो इसके दोनों, दोनों बगल में ऐसे क्या करते हैं, कॉमा लगाते हैं। तो यहाँ पर दोनों बगल में देखो कॉमा लगा हुआ है। तो माय फ्रेंड जो है ना, ये क्या है, एपोजिशन है। तो ये जो एपोजिशन है ये इस Subject को, अ, Attributes कर रहा है। Subject word को क्या कर रहा है? Attributes कर रहा है। Subject word को Attributes कर रहा है। तो यहाँ पर Subject word को कौन Attributes कर रहा है? तो यहाँ पर Subject को, Subject word को Attributes कर रहा है एपोजिशन। कौन Attributes कर रहा है? तो एपोजिशन इसको Attributes कर रहा है, ठीक है, नाउन इन एपोजिशन। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखिएगा, नेक्स्ट एग्जांपल देखिएगा, a desire to learn expands your knowledge. भैया सही बात बोल रहा है कि अगर आप अपने नॉलेज का विस्तार करना चाहते हैं तो आपके अंदर सीखने का इच्छा होना चाहिए, ठीक है, सीखने का इच्छा होगा तभी आप अपने नॉलेज को एक्सपैंड कर सकते हैं। चर्चा किसकी हो रही है? डिजायर की हो रही है, ठीक है। तो ये डिजायर क्या है? डिजायर अपने आप में Subject word है, यानी मेन Subject है, ठीक है। तो एक्सपैंड्स योर नॉलेज ये वर्ब है, एक्सपैंड्स क्या है? वर्ब है, ये वर्ब है। और वर्ब के साथ जितने भी वर्ड्स आ जाते हैं ना, ये सभी क्या कहलाते हैं? Predicate कहलाते हैं। तो ये सभी Predicate हो गए। और डिजायर हमारा क्या हो गया? ये स-, ये हो गया Subject word, ये हो गया Subject word. बात समझ में आ रही है? अब इस Subject word को Attributes कौन-कौन कर रहा है? एक तरह से देखें तो आर्टिकल ए भी इसको Attributes कर रहा है, तो इस पे ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हम आर्टिकल वाला चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं। और इसको कौन Attributes कर रहा है? इसको Attributes कर रहा है टू लर्न। और इसको Attributes कौन कर रहा है? इसको Attributes कर रहा है टू लर्न। बात समझ में आ रही है? तो ये जो टू लर्न है ना, ये जो टू लर्न है ना, ये एक तरह से इन्फिनेटिव है। जब भी अगर आपको टू प्लस वी वन दिखाई दे ना, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं इन्फिनेटिव बोलते हैं, इसको हम इन्फिनेटिव बोलते हैं, ये इन्फिनेटिव है, ठीक है, इसको हम इन्फिनेटिव बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये इन्फिनेटिव है और ये क्या कर रहा है? ये Subject को मॉडिफाई करता है। देखो जो भी word, चाहे वो सिंगल word हो चाहे वो ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो, अगर वो किसी नाउन को, अगर वो Subject को मॉडिफाई कर रहा है, अगर वो Subject को मॉडिफाई कर रहा है तो हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे बोलेंगे सब, अ, Attribute टू Subject। क्या बोलेंगे उसे? हम Attributes बोलेंगे। किसका Attributes बोलेंगे? Subject का Attributes बोलेंगे। बस Attributes का काम क्या होता है? मॉडिफाई करना। मॉडिफाई करने का मतलब क्या होता है? किसी, अ, नाउन का या किसी चीज़ का क्या करना, उसके बारे में हमें एक्स्ट्रा जानकारी देना, उसके, उसके लक्षण क्या है, उसके विशेषता क्या है, उसका क्वालिटी क्या है, इसके बारे में बताना, उसी को हम Attributes कहते हैं। बार बार हम Attributes बोल रहे होंगे, लेकिन हो सकता है किसी को Attributes समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, किसी को Attributes समझ में नहीं आ रहा है। जैसे, ठीक है, आ, जैसे आपको एक बोर्ड दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, ये बोर्ड दिखाई दे रहा होगा, तो ये बस एक बोर्ड है, लेकिन बोर्ड का कलर आपको कैसा दिखाई दे रहा है? तो आप बोलेंगे सर बोर्ड में जो बैकग्राउंड है ना वो व्हाइट दिखाई दे रहा है। तो व्हाइट कलर जो है ना इस बोर्ड का Attributes है। क्यों Attributes है? क्योंकि वो उसके बारे में हमें एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, उसके बारे में हमें उसके क्वालिटी के बारे में बात कर रहा है। क्वालिटी में कुछ भी हो सकता है, कलर हो सकता है, ठीक है, साइज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, किसी भी तरह का क्वालिटी होता है, उसी को हम Attributes कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो इन्फिनेटिव है, टू प्लस वी वन को इन्फिनेटिव कहते हैं। तो ये एक इन्फिनेटिव क्या कर रहा है ना, ये Subject word को, Subject word को क्या कर रहा है, Attributes कर रहा है, ठीक है।
तो इन्फिनेटिव हम इसको कहेंगे और इसे हम जेरेंडियल इन्फिनेटिव कहेंगे। तो जेरेंडियल इन्फिनेटिव हम इसको क्यों कहेंगे? क्योंकि जो भी infinitive to plus V one अगर वो मॉडिफाई करने का काम करता है, क्वालिफाई करने का काम करता है, तो उसे हम जेरेंडियल इन्फिनेटिव कहते हैं। तो यहाँ पर Subject Attribute कौन है? यहाँ पर Subject Attribute जो है ये एक जेरेंडियल इन्फिनेटिव है, यानी टू प्लस वी वन है। बात समझ में आ रही है? किसी को कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया है ना? हाँ, इन्फिनेटिव शोइंग इनकम्प्लीट टास्क, भैया कहाँ से ऐसे ऐसे चीज आप लोग पढ़ लेते हैं, कुछ भी एक्सप्लेन कर देते हैं, कहीं से कुछ भी पढ़ लिया, कुछ भी। कौन बोला कि इन्फिनेटिव जो है वो इनकम्प्लीट टास्क बताता है? ये बात आप कहाँ से पढ़ लिए? ठीक है, ठीक है। तो ये जो फालतू की जो जानकारी होती है ना, ये सब कोई काम का नहीं होता है। जो मेन पॉइंट होता है उसको पकड़ो। किसने आपको बोला कि इन्फिनेटिव जो है वो इनकम्प्लीट टास्क के बारे में बात करता है, है? ये किसने बोला कि इन्फिनेटिव जो है इन, यहाँ पर इनकम्प्लीट और कंप्लीट से कोई मतलब ही नहीं है हमारा। यहाँ मतलब है कि ये जो चीज़ है ना, ये किसी को मॉडिफाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस पर ध्यान दो ना, ठीक है। अगर एक्स्ट्रा जानकारी भी है और अगर वो रेलेवेंट है तो सही है, लेकिन जो बात आप बोल रहे हो ना कहीं से भी वो रेलेवेंट नहीं है, ठीक है, बस इतना समझ लीजिए। तो ये सारा क्या है, ये सारा हमने देखा कि कौन-कौन से प्रपंच है जहां पर Subject को बड़ा किए जाते हैं। Subject को बड़ा हम कैसे कर सकते हैं? तो Subject को बड़ा करने के लिए, ठीक है, आपको कंफ्यूज करने के लिए। आप कंफ्यूज कैसे होते हैं? कभी-कभी बोलते हैं सर हम रीडिंग करते हैं तो हमको समझ में नहीं आता है। समझ में इसलिए नहीं आता है, आप बच-, आप शुरुआत करो बच्चों वाले बुक से पढ़ना शुरू करो। आप सीधे, अक्सर लोगों को सुना होगा कि भाई द हिंदू पढ़ लो, द हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ो ना तो तुम्हारा इंग्लिश अच्छा हो जाएगा। अरे भैया पहले छोटा sentence तुमको पढ़ने नहीं आता है, तुम बड़े-बड़े sentences पढ़ोगे, synthesis वगैरह पढ़े नहीं हो आप, ठीक है, आपने ये बुक टू को कंप्लीट किया ही नहीं है और बोलोगे कि सर हमको बड़ा-बड़ा sentences समझ में नहीं आता है, हम द हिंदू वगैरह पढ़ते तो समझ में नहीं आता, तो कहाँ से समझ में आएगा? शुरुआत करो छोटा चीज़ से ना, छोटे-छोटे sentences स्टार्ट करो, बच्चों वाली स्टोरीज बुक पढ़ो, छोटे-छोटे sentences मिलेंगे, तब धीरे-धीरे अपना लेवल बढ़ाओ। और बड़े sentence को तोड़-तोड़ को समझने के लिए आपको ये चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा कि Subject को बड़ा कैसे किया जाता है, वर्ब को यानी Predicate को बड़ा कैसे किया जाता है, ठीक है, हम कैसे छोटे-छोटे sentences को ज्वाइंट करके एक बड़ा sentence बना सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी का ANALYSIS बहुत जरूरी होता है, तभी आप एक अच्छा राइटर और एक अच्छा रीडर बन पाओगे। अदरवाइज बड़े-बड़े sentences आपके बस की बात नहीं है। इसलिए ये synthesis, transformation, ANALYSIS, sentence का जो ANALYSIS होता है ना, ये पढ़ना पड़ता है, इसलिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। बात समझ में आ गई? तो बेसिकली आज के वीडियो में मैंने आपको बताया कि ये बुक टू चैप्टर में हमें पढ़ना क्या है, ये चीज़ है क्या, और ये जो Lecture 1 था इसमें मैंने आपको Subject और Predicate के बारे में फिर से बताया। फिर मैंने आपको बताया कि कैसे Subject को बड़ा किया जा सकता है। Subject एक word का भी हो सकता है, एक से ज़्यादा word का भी हो सकता है। Predicate एक word का भी हो सकता है, एक से ज़्यादा word का भी हो सकता है। लेकिन जो एक word, एक word का Predicate हो चाहे एक से ज़्यादा word का Predicate हो, हर हाल में उसमें वर्ब का होना बहुत जरूरी होता है। Without verb no predicate is possible, ठीक है। तो साथ ही साथ हमने सीखा आज कि वर्ब को कैसे, यानी Subject को कैसे बड़ा किया जाता है, Subject को एक्सपैंड कैसे किया जाता है। तो उसमें कई तरह के Attributes जुड़ रहे हैं। Subject को बड़ा करने के लिए कई तरह के Attributes जुड़ रहे हैं, ठीक है। एडजेक्टिव Attributes जुड़ रहे हैं, आर्टिकल Attributes जुड़ रहे हैं, पजेसिव एडजेक्टिव Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं, पजेसिव और जेनेटिव केस Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं, पार्टिसिपियल एडजेक्टिव Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं, ठीक है, फ्रेज एडजेक्टिव Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं, एपोजिशन Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं, ठीक है, और जेरेंडियल इन्फिनेटिव Attributes के रूप में जुड़ रहे हैं। तो आज हमने बेसिकली इस पे ज्यादा फोकस किया कि Subject Attributes क्या-क्या हो सकते हैं। अगले क्लास में जो हम जानेंगे, जब हम इस लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे तो अगले बार हम जानेंगे वर्ब के बारे में, वर्ब को क्या-क्या Attributes कर सकता है। जैसे हमने लिखा she speaks, हमने लिखा she speaks, she speaks, बात समझ में आ रही है। तो जब हमने she speaks लिखा तो शी यहां पर Subject है और स्पीक्स वर्ब है। लेकिन अगर हमने लिखा she speaks, she speaks fluently, she speaks fluently, she speaks fluently. अब इसमें देखना कि शी जो है ना ये Subject है, शी जो है ना ये Subject है और स्पीक वर्ब है। अब देखो वर्ब जो है ना, वर्ब के साथ एक चीज और जुड़ रहा है, वर्ब के साथ एक चीज और जुड़ रहा है, ये फ्लुएंटली जुड़ रहा है, ठीक है, ये फ्लुएंटली जुड़ रहा है। तो फ्लुएंटली एक तरह से क्या है, ये एडवर्ब है, ये एडवर्ब है, फ्लुएंटली क्या एडवर्ब है। तो जो भी word वर्ब को मॉडिफाई करता है उसे हम एडवर्ब कहते हैं। तो कहीं ना कहीं अब जो Predicate है ना वो एक word का नहीं है, दो word का है। हो सकता है कि और भी चीजें यहां पर जुड़ जाए, एक word और जुड़ जाए, ठीक है, इसके बाद फिर से और भी word जुड़ जाए, और ये सारा word क्या कर रहा है ना, ये वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, ये वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। तो जो भी वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है या वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे, adverbial qualification कहेंगे, ठीक है। क्वालिफाई करने का मतलब होता है मॉडिफाई करना, ठीक है। तो और दूसरी बात है कि जब ये मॉडिफाई कर रहा है, जब भी जो भी word वर्ब को मॉडिफाई करता है तो वो एडवर्ब कहलाता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अगले क्लास में जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम adverbial, adverbial, adverbial qualification, adverbial qualification बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। पूरे क्लासेस को कंटिन्यू रखिएगा आप लोग, तभी समझ पाइएगा। और साथ ही साथ हम लोग जानेंगे कि और भी क्या-क्या चीजें आ सकती है, जैसे Subject कॉम्प्लीमेंट हो गया, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया, ऑब्जेक्ट में कौन-कौन सा ऑब्जेक्ट आ सकता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, सभी चीजों के बारे में जानेंगे। पूरा sentence का पोस्टमार्टम होगा, पूरा हर पार्ट पुर्जा खोल करके रख देंगे, सारा कुछ आपको समझ में आएगा। बस बने रहिए और बिल्कुल भी अकबकाना नहीं है कि सर वीडियो थोड़ा बड़ा हो जा रहा है। भाई पढ़ने आए हो तो पेशेंस के साथ धीरज रख करके बैठो, टाइम पास करने आए हो तो टाइम पास करने के लिए यूट्यूब पे हजारों नहीं करोड़ों वीडियोस पड़े हुए, ठीक है। चलिए, तो बुक वन भी आपके रिक्वेस्ट पे मैंने स्टार्ट कर दिया।
ओके, बुक 1 भी मैंने आपका रिक्वेस्ट पे स्टार्ट कर दिया। कैसा लगा आपको वीडियो? पूरा इतना शेयर करो, इतना शेयर करो, इतना लाइक कमेंट करो, पूरा धुआं धुआं कर देना, ठीक है। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। इसी लेक्चर को हम कंटिन्यू करेंगे जहां पर adverbial qualification के बारे में जानेंगे, ठीक है। कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then it's bye bye.